Asia Pacific on Money Laundering यानि APG की रिपोर्ट में पाकिस्तान हर मुर्चे पर 16 शावीत हुआ है जबकि एक में उसे मध्यमस्तान हासी हुआ है इस बाब का खुलासा APG की Mutual Evolution रिपोर्ट में हुआ है इस रिपोर्ट में कहा गया है कि United Nations Security Council Resolution 1267 को लागू करने के लिए सही कदब नहीं उठाए गए Asia Pacific on Money Laundering यानि APG की रिपोर्ट में पाकिस्तान हर मुर्चे पर 60ी साबित हुआ है Money Laundering और Terror Funding के खिलाब करवाई के 10 मान दंडों में पाकिस्तान 9 में 60ी रहा जबकि एक में उसे मध्यमस्तार हासिल हुआ है इस बात का खुला सा APG की Mutual Evolution Report में हुआ है इस रिपोर्ट में कहा गया है कि United Nations Security Council Resolution 1260 को लागू करने के लिए सही कदब नहीं उठाए गए रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान सरकार ने आतंकी संगटन लेक्ष करे तयबबा, जमातु दाबा और फला ए इंसानियत फाउंडेशन और इनके सर्गना हाफिस सईद के खिलाब थोस कारवाई नहीं की है APG Financial Action Task Force यानी FATF की शित्रिय संस्था है अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, इंग्लेंड के दबाव के बाद FATF पाकिस्तान को जून 2018 से संदिक्ध सुची में डाल चुका है APG की और से पाकिस्तान के खिलाब प्रतिकूल तथे पाए जाने के बाद अक्टूबर 2019 से उसे नकारात्म करडार पर रखा जाएगा इसके माइने हैं कि पाक के लिए दिक्कतें और बढ़ेंगी और वो संदिक्ध सुची में बना रहेगा इसके बाद उसे काली सुची में डालने की प्रकिरिया भी शुरू हो जाएगी 228 पन्नों की इस रिपोर्ट के आधार पर ही आगले हफते पाकिस्तान की FATF रैंक पर फैसला होगा पाकिस्तान ज्यादा तर माप दंडो पर फिसटी पाया गया है खासकर जब हाफिस साइद जैसे वैश्विक आतंक वादियों के खिलाब कारवाई करने की बात हो रिपोर्ट में कहा गया है कि UNSCR 1267 कमीटी की रिपोर्ट में 2008 में जमात उदावा और 2012 में फला ए इंसानियत फाउंडेशन का नाम शामिल होने के बावजूर ये दोनों संगटन पाकिस्तान में खुले आम जन सधाय करते हैं और फंड जुटाते हैं पाकिस्तानी मीडिया में ऐसी कई रिपोर्ट सामने आई हैं जिसमें मानुवे रहत और सहायता के नाम पर इन्हें चंदा वसूलते देखा गया है इन संगटनों की ओर से एम्बुलेंस सेवाई जारी रखने पर भी सवाल उठाये गए हैं कि इनकी फंडिंग के खिलाब कारगर कारवाई की गई है या नहीं पेरिस में होने वाली FATF की पैठक में भारत का पक्ट मजबूत रह सकता है लेकिन पाकिस्तान को ब्लेकलिस्ट करने की उसकी कोशिश उतनी आसान नहीं है क्योंकि पिपल्स बैंक ओफ चाइना के जियांग मिल लिव फिलाल FATF के चेर्मेन है हीरो रिपोर्ट